क्या शीला दीक्षित नरेंद्र मोदी की चाची है? क्या ये कोई घर में उत्सव मनाया जा रहा है जिसके लिए डेट और टाइम फिक्स करने की बात है? क्या इस प्रार्थना पत्र के साथ मीणा जी ने फलों की टोकरी और मिठाई का डब्बा भी भिजवाया है? यह जानना बहुत ज़रूरी है। और इसमें सबसे बड़ी बात जिससे शीला दीक्षित इस पूरे केस से बाहर हो जाती है, मेरे को ये नोटिस भेजा गया है अंडर सेक्शन 160 सीआरपीसी, बिल्कुल क्लियर मेंशन है। शीला दीक्षित को किसी कानून के किसी सेक्शन में नोटिस नहीं भेजा गया, कोई मेंशन ही नहीं है। She is not bound to even come, even reply to this notice. ये नोटिस ही नहीं है, ये प्रार्थना पत्र है और ये इलीगल है। एसीबी के पा एसीबी की तरफ से ऐसा नोटिस जाना गैरकानूनी है, बिना 160 या सेक्शन मेंशन किए। इसका मतलब आपने जांच शुरू होने से पहले शीला दीक्षित को इस मामले से बाहर कर दिया, क्लीन चिट देने की पूरी तैयारी कर ली।